राम राम किसान मित्रों, अगर आप भी इस तरीके की गेहूं और सरसों की मिश्रित खेती कर रहे हैं तो इसमें आपको कौन सी खरपतवार नाशक डालना चाहिए जिससे गेहूं और सरसों दोनों का ही हमें अच्छा उत्पादन देखने के लिए मिले। तो इसमें आपको बता दें कि गेहूं में दो प्रकार के खरपतवार उगते हैं, एक संकरी पत्ती के खरपतवार, एक दूसरी होते हैं वो चौड़ी पत्ती के खरपतवार होते हैं। तो ऐसे में जो सरसों है वो चौड़ी पत्ती की है और गेहूं जो है वो संकरी पत्ती की है। तो इसमें आपको चौड़ी पत्ती के खरपतवार नाशक को नहीं डालना है। इससे इसमें जो ये बथुआ दिख रहा है या फिर जो इसमें ये वनगजरी दिख रही है, सरसों है या फिर ये जो चटरी मटरी निकल रही है, ये खरपतवार नहीं ख़त्म होंगे। बाकी जो संकरी पत्ती के खरपतवार हैं जैसे मंडूसी है, जंगली जई है, ये सारी ख़त्म हो जाएंगी और ये ही गेहूं को ज़्यादा नुकसान पहुंचाती हैं। ये चौड़ी पत्ती के खरपतवार हैं इतने ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा पाते हैं। जैसा कि आप इस खेत में देख भी सकते हैं कि जो चौड़ी पत्ती के खरपतवार हैं वो गेहूं से काफ़ी नीचे हैं, तो ये अब इतनी ज़्यादा वृद्धि नहीं कर पाएंगे कि ये गेहूं को दबा दें या इससे उनका नुकसान हो। तो इस तरीके में आप सिर्फ दो ही खरपतवार नाशक दवाएं आती हैं मार्केट में जिनका प्रयोग आप कर सकते हैं। पहला है क्लोरोडिनोफॉप प्रोपार्जिल पंद्रह परसेंट डब्ल्यू पी, जिसे आपको 160 से 200 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से 150 लीटर पानी में प्रयोग कर लेना है। वहीं दूसरी दवा जो आती है उसका नाम है बिनॉक्साडेन पाँच दशमलव एक परसेंट ई सी, जो कि सिंजेंटा की एक्सेल आती है और अन्य भी कंपनियों की आती है। इसे आपको 400 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से 120 लीटर पानी में प्रयोग कर लेना है। तो इससे जो है सरसों भी आपकी बच जाएगी और गेहूं भी बच जाएगा और आपको अच्छा खासा उत्पादन देखने के लिए मिलेगा। सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो संकरी पत्ती के खरपतवार ही गेहूं में करते हैं। अगर वो ख़त्म हो गए तो आपको गेहूं और सरसों दोनों का ही अच्छा खासा उत्पादन देखने के लिए मिलेगा। जैसा कि आप इस खेत में देख सकते हैं कि फसल को जानवरों से बचाने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं इस पे कुछ राख सी पड़ी हुई है। तो यहाँ पर जो इस समय ठंडियों में अलाव चल रही है उससे जो राख निकल रही है उसका यहाँ पर जो है बुरकाव किया गया है शीत के समय में, ताकि जो जानवर हैं उनके मुंह में ये हमारे जो फसल है वो ना लगे। अगर वो खाते भी हैं तो उन्हें राख लगेगी, इससे वो यहाँ पर चरने नहीं आएंगे। तो ये भी काफ़ी अच्छा तरीका है, अगर आप अलाव जला रहे हो तो उसकी राख को इस तरीके से आप प्रयोग करके बहुत अच्छा फ़ायदा भी उठा सकते हो। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपके लिए अच्छी रही होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में और जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।